हेलो दोस्तों दोस्तों Canara Robeco mutual fund house अपना एक नया एनएफओ लेकर आ रहा है कैनरा रोबेको वैल्यू फंड के नाम से। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको क्विकली बता देता हूं कि एनएफओ क्या होता है। तो दोस्तों जैसे कोई जब नई कंपनी अपने आप को मार्केट में लिस्ट करती है तो वो अपना आईपीओ लेकर आती है, वैसे ही जब कोई म्यूचुअल फंड लॉन्च होता है तो वो अपना एनएफओ लेकर आता है। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा आपको एक चीज़ बोलता हुआ आया हूँ कि जैसे आईपीओ में आपको लिस्टिंग गेन्स होने के चांसेस होते हैं, ऐसा कुछ एनएफओ में आपको नहीं मिलता है। आपको ये चीज़ हमेशा याद रखनी है। अब दोस्तों अगर हम बात करें इस फंड के बारे में तो ये एक थीमेटिक कैटेगरी का फंड है और ये वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज में इन्वेस्ट करने वाला है। तो आइए दोस्तों अभी हम डिटेल में देख लेते हैं इस एनएफओ की क्या डिटेल्स रहने वाली है, इस फंड की क्या इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी रहेगी और एंड में मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि अभी जो वैल्यू फंड चल रहे हैं उन्होंने कैसी रिटर्न्स दिए हैं। तो दोस्तों इस फंड का एनएफओ थर्टीन अगस्त से ओपन हो रहा है और ये ट्वेंटी सेवन्थ अगस्त तक ओपन यहाँ पर रहने वाला है। और अगर हम इसकी रीओपनिंग की बात करते हैं तो सिक्स सितंबर से ये फंड रीओपन हो जाएगा, तो अब उसके बाद यहाँ पर एसआईपी और लमसम दोबारा से करवा पाएंगे। अब दोस्तों ये फंड जो है ये वैल्यू इन्वेस्टिंग के कंसेप्ट को फॉलो करता है। तो इस फंड को समझने के लिए हम सबसे पहले समझते हैं कि वैल्यू इन्वेस्टिंग का कंसेप्ट होता क्या है। तो दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू किसी भी एसेट की ट्रू वैल्यू मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि इंट्रिंसिक वैल्यू एक मैक्सिमम प्राइस है जो हम किसी भी एसेट को एक्वायर करने के लिए पे करना चाहिए। उससे ज्यादा अगर हम पे कर रहे हैं तो हम एक्सपेंसिवली उस एसेट को परचेज कर रहे हैं। अब दोस्तों अगर हम इंट्रिंसिक वैल्यू की इन्वेस्टिंग के कंसेप्ट को यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर ये उन्हीं कंपनीज को हम लोग परचेज करते हैं जो मार्केट इनएफिशिएंसी की वजह से उनका प्राइस जो उनकी इंट्रिंसिक वैल्यू है उससे भी कम हो जाता है और इससे हमें एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिल जाती है अगर हम किसी भी ऐसे कंपनी को खरीदते हैं जिसकी जो मार्केट वैल्यू है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से भी यहाँ पर हमें कम दिख रही है। और दोस्तों ऐसा जनरली देखा गया है कि जो वैल्यू इन्वेस्टिंग वाली कंपनीज होती हैं, जो वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज होती हैं, वो करेक्शन के टाइम पे जो उनके प्राइसेस हैं वो ज्यादा यहाँ पर नहीं गिरते, तो एक डाउनसाइड रिस्क हमें मिल जाता है अगर हम वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट में जब ट्वेंटी ट्वेंटी में भी करेक्शन हुई थी तो वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज में करेक्शन कम हुई थी in comparison to other companies. अब दोस्तों अगर हम इस फंड की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी पे यहाँ पर बात करते हैं तो तीन पैरामीटर्स पे ये फंड इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करने वाला है। सबसे पहले ये देखिएगा कि वो कंपनीज को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेगा जहां पर इनको रिस्क एडजस्टेड रिटर्न बेटर मिल सकती है। दूसरे पॉइंट पे ये अपने रिस्क को कंट्रोल करने की कोशिश करेगा, वो ये किसी भी सेक्टर और किसी भी कंपनी में बहुत ज़्यादा एलोकेशन नहीं करेंगे। ये एक लिमिट डिसाइड कर लेंगे कि किसी पर्टिकुलर स्टॉक में या किसी पर्टिकुलर सेक्टर में ये एक सर्टेन परसेंटेज ही इन्वेस्ट करेंगे ताकि इनके जो पोर्टफोलियो है उसमें लिक्विडिटी बनी रहे। और दोस्तों तीसरे पॉइंट में ये रिस्क को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे ताकि ये रेगुलरली अपने जो स्टॉक्स और सिक्योरिटीज को परचेस किया होगा उनको ऑनगोइंग बेसिस पे अपने पोर्टफोलियो को मॉनिटर करेंगे। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें कि अपने पोर्टफोलियो को कैसे स्ट्रक्चर करेंगे तो बहुत ही सिंपल सी स्ट्रेटेजी यहाँ पर फॉलो की जाएगी। जो जितनी भी कंपनीज इनके यूनिवर्स में है उसको फाइनेंशियल पैरामीटर्स को ये लोग वेरीफाई करेंगे। उसके फाइनेंशियल पैरामीटर्स को वेरीफाई करने के बाद ये आइडेंटिफाई किया जाएगा कि कौन सी कंपनीज अंडर वैल्यूड अभी मार्केट में दिख रही है। उसके बाद उसकी हाई अपसाइड और डाउनसाइड रेशियो को हम देखेंगे और उसके बाद क्वांट मॉडल को अप्लाई करके ये अपनी कंपनीज को सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली बहुत ही सिंपल फंडे से ये इन्वेस्ट यहाँ पर करने वाले हैं कि जितनी भी कंपनीज हैं उनमें से आइडेंटिफाई करने की कोशिश की जाएगी कि कौन सी अंडर वैल्यूड कंपनीज यहाँ पर दिख रही हैं और उन कंपनीज में से कितनी कंपनीज का यहाँ पर री रेटिंग होने की बहुत ज्यादा चांसेस है और उसके हिसाब से ये अपने पोर्टफोलियो में कंपनीज को ऐड यहाँ पर कर लेंगे। अब दोस्तों बात आती है कि वैल्यू फंड में इन्वेस्ट करते हुए आपका रिस्क कितना होता है, तो उसको इस टेबल से हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि अगर आप इक्विटी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो सबसे कम रिस्क कंपैरिजन में लार्ज कैप फंड में माना जाता है, उसके बाद large and mid cap fund में, और उसके बाद आ जाता है आपका वैल्यू फंड। दोस्तों वैल्यू फंड को आप फ्लेक्सी कैप और ईएलएसएस फंड कैटेगरी के फंड्स की तरह भी समझ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी फंड मैनेजर के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती कि वो किस सेक्टर की कंपनीज में कितना भी पैसा लगा सकता है, वहीं किसी भी मार्केट कैप की कंपनी में कितना भी पैसा लगा सकता है। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेड रिटर्न और वॉलेटिलिटी आप यहाँ पर फ्लेक्सी कैप और ईएलएसएस फंड की जैसे ही वैल्यू फंड की भी मान सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम इस एनएफओ की और डिटेल्स पे यहाँ पर बात करते हैं तो ये एनएफओ जैसे मैंने आपको बताया था एक ओपन एंडेड स्कीम है जो वैल्यू इन्वेस्टिंग की स्ट्रेटेजी फॉलो करने वाला है। वहीं अगर हम इसके एसेट एलोकेशन पे बात करते हैं तो ये मिनिमम 65% और मैक्सिमम 100% पैसा अपना इक्विटी में लगाने वाला है। उसके अलावा डेट और मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में भी ये अपना 35% तक पैसा लगा सकता है। उसके अलावा रिट्स में भी ये 10% पैसा लगा सकता है और उसके अलावा units of mutual fund scheme में भी यहाँ पर 5% तक पैसा ये लगा सकता है। वहीं ईटीएफ में भी यहाँ पर 10% तक पैसा लगाया जा सकता है अगर फंड मैनेजर को लगता है कि उसे किसी भी और इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगाना है। वहीं दोस्तों अगर हम प्लान्स की बात करते हैं तो डायरेक्ट और रेगुलर दोनों प्लान्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। वहीं ग्रोथ ऑप्शन और income distribution cum capital withdrawal option भी आपके पास यहाँ पर अवेलेबल है। वहीं अगर हम एग्जिट लोड पे यहाँ पर बात करते हैं तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लिया तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। एक साल के बाद आप कोई भी पैसा निकालेंगे तो उस पर आपको कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। वहीं इसका जो बेंचमार्क है वो B S C five hundred T R I रहने वाला है। अब दोस्तों बात आती है कि किस टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए ये फंड सुटेबल है। तो दोस्तों उन इन्वेस्टर्स के लिए फंड सुटेबल है जो वैल्यू इन्वेस्टिंग के अप्रोच को समझते हैं और उसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं और एटलीस्ट जो उनका टाइम हॉरिजन हो वो तीन साल का हो और वो एक बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न यहाँ पर जनरेट करना चाहते हो। और दोस्तों अगर मैं अभी जो वैल्यू ओरिएंटेड फंड्स चल रहे हैं उनकी बात करता हूँ तो अभी जो सबसे अच्छी रिटर्न दे रहा है वो आईडीएफसी का स्टर्लिंग वैल्यू फंड दे रहा है और वो पिछले पांच सालों में 22% के आसपास की रिटर्न जनरेट किया है। उसके अलावा एसबीआई कॉन्ट्रा और इन्वेस्को कॉन्ट्रा फंड जैसे फंड्स भी काफ़ी अच्छी रिटर्न दे रहे हैं और ये भी 20% के आसपास की रिटर्न दे रहे हैं। लेकिन आप वैल्यू फंड से जो अपनी एक्सपेक्टेशन है वो थोड़ी लिमिटेड रखेंगे तो आपको इन्वेस्टमेंट करने में थोड़ी आसानी होगी। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको Canara Robeco वैल्यू फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या अभी नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों, जो भी कोई नया एनएफओ आता है तो वहाँ पर हमें एक स्ट्रेटेजी तो पता होती है, लेकिन हमें नहीं पता होता कि ये किन कंपनीज में किन सेक्टर्स में पैसा लगाने वाला है, वो हमारे पोर्टफोलियो को कैसा सूट करेगा। तो दोस्तों, मैं अभी आपको यही बोलूँगा कि आप छः से आठ महीना वेट करें, इस फंड को आने दें, देखते हैं कि ये किन कंपनीज में किन सेक्टर्स में पैसा लगाते हैं और वो कैसा परफॉर्म करता है। उस, उसके बाद ही हम अपने पोर्टफोलियो में इसकी सूटेबिलिटी को देख पाएंगे और उसके अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट कर पाएंगे। मेरी तरफ से दोस्तों आज बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।